स्वागत आपका हमारे चैनल डियार स्टेडी पॉइंट में तो आज हम लोग रिजनिंग का एक पजल लेकर आए हैं जो आपका पजल जो है वो एरब से रिलेटेड है और आप लोग को यह चीज पता होना चाहिए कि हम लोग के चैनल पे जो है वो मैथ और रिजनिंग दोनो का सेशन चल रहा है ठीक है जो मैथ और रिजनिंग का सेशन चल रहा है वो आपका कोशन से भी रिलेटेड है वो आपका कॉंसेट से भी रिलेटेड है तो दोनों चीज को आप लोग जा कर देख सकते हैं बहुत सारे वीडियो आपका मैथ का भी आया है रिलेटेड पहले चीज की अगर आप किसी चीज का प्रिपरेशन करने जा रहे हो तो सबसे पहले आपका पॉंडेशन मतलब आपका कॉंसेट जो है वो क्लियर होना चाहिए अगर वो क्लियर नहीं है तो आपका और कोस्टन्स भी बहुत हद तक सही नहीं या स्पीड जो है वो नहीं आ पायेगा और जब स्पीड एकुरेस ही नहीं आगा तो फिर रिजल्ट नहीं आने वाले आप लोग का ठीक है तो मेरा ये कहना है कि सबसे पहले आप लोग कॉंसेट से ही कर लो फिर आते हैं हम लोग कोस्टन्स पर और कोस्टन्स तो हम लोग का डेली होता ही रहता है तो फिर से एक बार हम लोग कोस्टन्स पर आते हैं चले कोस्टन्स पर ध्यान देते हैं हम लोग क्या करते हैं कि कोस में देता था और कुछ आपका येर देता था उसको हम लोग को करना था लेकिन इसमें आपका क्या दिया है इसमें आपका दिया है कि दस लोग है और दोस लोग अलग अलग वर्सों में जनम ले रहे हैं लेकिन सेम और में नहीं जिस और में आपका येर का सिक्वेंस दिया गय Delhi and Bangalore not in same order कहने का मतलब है कि आपका वो अलग-अलग प्लेस पे भी क्या कर रहे हैं बॉन करने है और वह भी आपका same order में नहीं है मतलब जितने भी लोग हैं आपका वो same date मतलब 25 जून को किसी न किसी एर में आपका जन्म ले रहे हैं ठीक है उसके बाद क्या लिखा है अगर इतना पढ़ लिए हैं तो हमको समझ में आपका अलग-अलग उनके हिसाब से एज को निकालना है चलिए हम लोग questions पर आते हैं अगर इतना पढ़ लिए हैं तो हमको समझ में आना चाहिए कि सबसे पहले सर्ट करता वैसे वैसे हम लोग क्या करेंगे बॉक्स आरांज करेंगे बॉक्स पर सियोन i entire इनि लिके जो स्योनाइश नहीं होगा उसका संभर किस्टार बनाकर अलगर लिखते जाएंगे और लिखने के बाद कामंट धूण के लिए पोटली उसको बॉक्सपर क्या करेंगे आरेंज करेंगे कैसे इस कोसेंस के अप इसकोसन पूटली पता चल जाएगा यह चीज़ ठेक है चलिए तो सबसक्राइब लिखते हैं यह में क्या है यह को से मोर्ट में लेना चाहिए क्योंकि यह यह बढ़ है एंकर के 1971 है ठीक है 1975 है उसके बाद 1982 है 1986 है 1989 है 92 है आपका 1994 है और आपका 1999 लास्ट लोग यह आपका 10 साल में एज के हिसाब से अरेंज करना है दस प्लेस को लेकर तो हम लोग क्या करेंगे इसको पहले कैटगरी में डिवाइड करेंगे जैसे पहला आपका कैटगरी दिया गया एज का कि सबसे पहले हमको क्या निकालना है इसमें एज जैसे ही हम लोग एज को निकालेंगे उसके बाद इसमें हम लोगों को नेम एरेंज करना है और नेम एरेंज करने के बाद हम लोग क्या करना है उसका प्लेस उसका जो सिटी है वो एरेंज करना है जहां पे वो लोग जन्म ले रहे हैं ठीक है चली तो यहां तो हम लोग क्य कर लेंगे ठीक है तो प्लेस यहां प्लेस कर लेंगे अब दिखुछ जैसे ही हम लोग यह से एज को निकालेंगे तब कितना एज होगा यहां पर हम लोगों पता चलेगा तो निकालेंगे तो 2161 से 2018 26 जून 2018 तक हम लोगों को निकालना है सब कह तो यह तो आपको calculation करना पड़ेगा आपको ठीक है तो यह यहां पर मैंने लिखा 57 year होगा आपका निकाला जाएगा 2018 से तो ठीक है दूसरा आपका है 51 यह तो यह तो आपका निकाल दिया कि टोटल आपका एज जो होने वाला है वह आपका यह दस लोगों का एज जो है वो मैंने यहां पर निकाल दिया हमको सिर्फ दोचीज आरेंज करना एक तो आपका क्या आरेंज करना हम लोग को फ्ले सारेंज करना है हम लोग इनफ़रमेशन करके पढ़ेंगे और एक यह वार में टोटल क्या करेंगे हम लोग बना लेंगे पहला इनफ़रमेशन क्या लिखा है कि जो आपका Bangalore में जनम लिया है, जो आपका क्या है Bangalore में जनम लिया है, अब क्या है कि 10 साल का छोटा या फिर बड़ा होने वाला है, तो difference जो होगा यही है, यहाँ 10 साल का हम लोग ढूंढ लेंगे कि क्या क्या possibility है, इससे मेरा possibility भी पता चल जाएगा आपका, ठीक है, तो प possibility दूसरा क्या 36 और 26 मतलब आपका दूसरा possibility है 36 और आपका 26 कर के दिया गया है यह ठीक है तो यह दो मेरा possibility तो हम लोगो क्या करना पड़ेगा basically हम लोगो दो possibility लेकर चलना पड़ेगा ठीक है इसे मेरा एक बार में हैं कि expensive कि यह पैसिलीटी लेने क्ली ज्यादा कुछ नहीं करना है यहां पर क्neam Google लेना है और फिर से यहां एक हम लोगो क्या करना है सिटी ले लो या फिर आप का प Ș Windows नहीं है तो यह आपका ले लिए हम लोग ठीक है तो यह दो पॉस्बिलिटी लेंगे तो मेरा स्योर्स और तुरंद कोस्टेंस भी बन जाएगा ठीक है यह हो गया अब देखो क्या है कि जी को अगर हम लोग यह 57 पे बिठाते हैं तो आपका 47 पे क्या होने वाला है ठीक है 47 पे आप बैंगलोर एड़स्ट कर देंगे कोई दिक्कत नहीं मेरे इसाब से अगर जे को हम लोग यह 36 पे फिक्स करेंगे तो आपका 26 पे क्या होने वाला यह आपका बैंगलोर होने वाला है ठीक है तो हम को यह दिखना है कि बैंगलोर और जी का मेरे पास दो ही पॉसिबिलिटी है दो ही possibility है आपका ठीक है तो confirm ये इसको delete कर देते हैं कि ये वाला information मेरा दोनों जगर स्योड सोट बैठ चुका है इसके बाद मेरा तीसरा कोई possibility नहीं है उसके बाद क्या लिखा है 3 person where bond between J and I मतलब J और I के बीच में 3 लोगों का जनम है 1, 2, 3 यहाँ I confirm हो गया उसके बाद questions में लिखा है क्या कि J was elder to I confirm ये तो सही है मेरा फिर 1, 2, 3 यहाँ तो I हो नहीं सकता है क्योंकि J जो है वो I से बड़ा है मतलब 1, 2, 3 यहाँ पे मेरा क्या हो सकता है I आपका हो सकता है यहाँ तक तो समझ में आया होगा उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है कि the one born in Chennai was five year younger to F मतलब जो आपका Chennai में जनम ले रहा है वो F से पांच साल का छोटा है ठीक है मतलब वो F से आपका पांच साल का छोटा है कौन? Chennai वाला मतलब जो Chennai एक्सप्रेस में जनम ले रहा है वो आपका पांच साल का छोटा है F से पांच साल का छोटा मतलब F जब भी होगा तो उपर ही होगा Chennai जब भी होगा तो आपका नीचे ही होने वाला है ठीक है चब एक बात और ध्यान देना कि जितने लोग इस वीडियो को देख रहा है वो लोग share कर दो इस चीज़ को है ना like कर दो, subscribe कर दो और comment भी करो कैसा लगा वीडियो ठीक है? चले हम लोग आगे बढ़ते है मतलब C जो है आपका वो हरी द्वार में जनम ले रहा है वो हरी द्वार में जनम ले रहा है और यह जो है वो तीन साल का बड़ा है किसे? जो देली में जनम ले रहा है confirm यह आपका जो देली में जनम ले रहा है उससे आपका तीन साल का क्या हो जागा? बड़ा है, confirm चलो उसके अधियरा two person born between A and the one born in Mumbai मतलब आपका दो लोग है दो लोग है आपका जो A और Mumbai के बीच में जनम ले रहा है तो Mumbai और A आपका ऊपर नीचे दोनों हो सकता है, ऐसा तो confirm नहीं बताया गया कि Mumbai वाला बड़ा है या फिर A आपका बड़ा है है ना? तो हम लोग दोनों का possibility ले सकते हैं अपने मन से कुछ भी नहीं का ना, जितना लिखा गया questions में उतना कोई हमको क्या करना, एड़स्ट करना है ठीक है, चलिए यह याद रखेंगे हम लोग की यह जहां भी बैठेगा, वो जैपूर में जनम लेने वाला नहीं है ठीक है, number of person elder 2G, number of person elder 2G was thrice as that the number of person younger 2D कहने का मतलब ध्यान देना यहां पे कि जितने लोग D के नीचे हैं, है ना, उतने लोग आपके G के उपर हैं, लेकिन 3 गुने हैं ठीक है, मतलब G, D के नीचे अगर एक लोग होंगे, तो G के उपर आपका कितने लोग, 3 लोग होंगे, confirm, पहला दूसरा यहां पे क्या होगा, पहला तो समझ में आ गया, दूसरा यहां पे होगा कि D के नीचे अगर 2 लोग होंगे तो G के उपर आपका कितने लोग होने वाले एच्छे, क्योंकि D के नीचे जितने लोग होँगे उससे 3 गुने लोग क्या होने वाले हैं G के उपर होने वाले हैं याद रखिये गा इस चीज को ठीके यह दो possibility होगए तीसरा अगर D के नीचे तीन होगा तो G के नीचे G के उपर क्या होने वाले आपका 9 होने वाले है अब थोड़ा common sense वाला बात क्या है कि मेरे पास 10 को ही adjust करना है मेरे लिए 10 information दिया गया 10 ही year दिया गया है तो ये आपका 3, 4 और 2, 6 लोग हो जाएंगे ये 6, 2, 8, 2, 10 लोग हो जाएंगे लेकिन यहाँ पे 9 और 12 और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका बारा और 2 आपका 14 लोग हो जाएंगे तो ये कभी possible है क्या? यहाँ एक तो यहाँ 3, 2, 3 यहाँ 6 और 3 यहाँ 9 ठीक है? तो ये 14 लोग वाला तो possible नहीं है आपका तो 14 लोग वाला possible नहीं इंशिर्फ आपका possible क्या है आपका या तो 10 लोग वाला या तो फिर आपका 6 लोग वाला पॉसिबल है अब देखो questions में आगे क्या लिखा है लिखा है D was not youngest मतलब D जो है वो सबसे last में मतलब 1999 में D जो है वो नहीं होने वाला है confirm तो नहीं होने वाला तो इस वाले figure में देखो D तो यहाँ बैठ जागा जैसे ही D यहाँ बैठ एगा तो G के उपर 6 लोग होने चाहिए 1,2,3,4,5,6 तो यहाँ G आपका बैठ जागा मतलब D के नीचे दो लोग तो G के उपर आपका 6 लोग यह वाला figure में confirm बैठ गया इसमें हम लोग देखेंगे तो यहाँ भी G रख सकते हैं और यहाँ भी आपका क्या रख सकते हैं G रख सकते हैं आगे देखते हैं इसमें confirm नहीं अभी आगे देखते हैं क्या लिखा गया है उसके बाद क्या लिखा गया है कि H is 2 year hence will be equal to the A is 5 year ago कहने का मतलब है ध्यान से सुनना यहाँ पर कि H का जो दो साल बाद का एज होगा और A का जो 5 साल पहले का एज होगा real वाले एज से real वाले एज से A का 5 साल के पहले का एज और H के 2 साल बाद का एज वो दोनों बराबर होगा किसे, real वाले age से ठीक है, वो हम लोग last में इस पे आरेंज करेंगे तो पता चलेगा, एक बार और ध्यान से सुनना कि एक पाथ साल पीछे का age, real वाले age से, और X का दो साल बाद का age, real वाले age से, दोनों का क्या होने वाला है, बाद वाले age क्या होगा, बड़ा बर होगा आपक और दी जो है वो कहां बॉर्ण कर रहा है है यहान आधावाद में बार्ण कर रहा ठीक है जनम ले गए या तो ए यहातो ड आपका। लास्ट वाला लाइन क्या लिखा है कि the eldest person was born in 12 नसी मतलब जो सबसे बारा वेक्ति होगा वह आपका बारा नसी में जनम ले रहा है ठीक है तो यहां भी आपका बारा नसी और यहां भी आपका बारा नसी हो जाएगा the one born in Kolkata was born after 1985, 1985 के बाद आपका जो है किशी एक दिन आपका Kolkata जो है वो जनम लेगा ठीक है 1985 के बाद मतलब 86 के बाद है ठीक है यह चीज आपका फिर questions में आपका क्या लिखा है यहां पे कि E was 51 year old मतलब E आपका यहां हो जाएगा और E भी आपका क्या हो जाएगा यहां हो ज दिया गया है अब देखो हमको करना क्या है यहां पे question में कि सबसे पहले हम लोग 5 का difference देखेंगे सबसे पहले हम लोग 3 का difference तूंकि 2 मेरा possibility यह जो sure information दिया गया है यह बहुत सारा possibility मेरा करेगा तो possibility करेट करने से पहले इसका हम लोग 60 को धून लेते हैं कि कैसे इसको बनाय नहीं है मतलब यहां जब भी बैठेगा तो 32 और 29 में ही तीन साल का difference है मतलब सी आपका हरी द्वार यहां हो जाएगा सी आपका हरी द्वार यहां होगा और आपका देली यहां adjust हो जागा इस second वाला figure में यह मेरा पहला possibility है और यह मेरा दूसरा possibility है दोनों में से कोई एक ही म क्या होने वाला है सही होने वाला है तो ध्यान रहें यह दूसरा वाला possibility में आपका जेवी बैठ चुका है जीवी बैठ चुका है डीवी बैठ चुका आई और सीवी बैठ चुका है ठीक है यह हो गया अब इसमें क्या है इसमें अगर हम रखते हैं इसमें अगर हम दोनों possibility को रखके देखेंगे तो यहां हम लोग क्या करेंगे यहां हम स्वेकों रखके वो आपका क्या है, 19 और 24 वाला आपका 5 साल का difference हो रहा है, confirm, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, f को यहां रखेंगे, और यहां आपका क्या हो सकता है, यह चेन नहीं को रखेंगे, confirm यह हो गया है, अब यह वाला figure में तो c और a back चुका मेरा, सिर्फ इसमें बिठाना है, यहां कहीं भी आपका f का कोई possibility है, मतलब f से 5 साल छोटा आपका चिन नहीं है, चिन नहीं से 5 साल बारा आपका f है, तो कोई और देखो, जहां पर f बैठ सकता है, जहां पर 5 साल का difference है, यहां 47, 43 में मतलब यह 48 होना चाहिए, ना, यह तो 47 है, तो 5, 3, 8 होगा मतलब 43, और यह 5, 48 होने वाला, तो यह तो possible है ही नहीं, दूसरा और कहीं नहीं लग रहा है, तो यह वाला figure मेरा क्या हो जाए, गलत हो जाएगा, यह वाला figure मेरा, गलत हो जाएगा, ठीक है, अब चलो, जब यहां बैठ गया है, तो फिर आपका g और d का हम यहां बिठाते हैं, g और d को होता है, तो इसके ठीक उपर जी होना चाहिए, तभी न, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 लोग को cover करेगा, क्योंकि d के नीचे दो लोग, तो g के उपर आपका कितने लोग, 3 लोग हो जाएगे, तो यह cover नहीं करने वाला, मतलब confirm है, कि यहां c आपका नहीं बैठागा, यह वाला possibility मेरा क्य हो जाएगा, आपका हरीद्वार, c को, और यहां आपका क्या हो जाएगा, देली हो जाएगा, 32 से 3 छोटा है, आपका देली वाला, मतलब 29 पे, और 32 पे आपका c हरीद्वार, 29 पे आपका देली हो जाएगा, ठीक है, चलो, अब हम लोग क्या करते हैं, यहां पे, question में, कि आ आपका 5 साल का छोटा बरा है, अगर हम लोग F को यहां रखेंगे, तो फिर से D और G का प्राबलम हो जाएगा, फिर से आपका क्या हो जाएगा, दी और G का प्राबलम हो जाएगा, तो एक और मेरा possibility कि 29 और यह 24 होने वाला है, तो 29 और यह 24 होगा, मतलब 24, 5, 29 आपका हो जा हाँ, यही लिखा गया था, ठीक है, यह आपका लिखा गया था, उसके बाद questions में देखो क्या लिखा गया है, अब हम लोग D को बिठाएंगे, तो जैसे ही यहां D को बिठाएंगे, तो 2 का gap रहेगा, तो फिर से जी यहां नहीं बैठेगा, तो D का हम लोग second वाले पर रख गया, मतलब यह वाला भी मेरा सटिक बैठ रहा है, है ना, यह वाला भी सटिक, यह वाला भी सटिक बैठ रहा है, यह हो गया मेरा, अब देखो, अब क्या करना है कि A और मुंबई वाले में कितने का difference है, दो लोगों का difference है, मतलब दो लोग आपका बैठ रहे हैं, तो अगर अगर हम लोग A को यहां रखेंगे तो दो गैप करके उपर जाएगा नहीं एक दो गैप करेंगे तो यहां इद्वार है होना क्या चाहिए मेरा मुंबई मतलब A यहां नहीं होगा अगर हम लोग A को यहां रखेंगे तो दो गैप करके यहां भी मुंबई नहीं होने वाला है ठीक है अगर हम लोग A को यहां रखेंगे तो नीचे तो कहीं होगा नहीं उपर में एक दो यहां क्या हो जाएगा आपका मुंबई हो जाएगा ठीक है यहां आपका क्या हो जाने वाला है मुंबई हो जाएगा ठीक है यह हो जाएगा उसके बाद मेरा क्या है A के 5 साल पीछे का age और H के 2 साल बाद का age जो होगा वो real वाले age से बराबर होगा मतलब H के 5 साल पीशे जाएंगे तो 21 साल और H के 2 साल बाद जाएंगे तो 21 साल मतलब confirm यहाँ बैठेगा कौन तो H confirm क्या बैठने वाला है H बैठने वाला एकदम sure short information है अब आपका बचा क्या बचा आपका B यहाँ पे आपका बच गया B आपका बच गया ठीक है एक और बात यहाँ पे क्या लिखा था कि या तो A या तो D आपका हैदराबाद में जनम लेगा तो भाईया D तो अलेडी चिन नहीं में जनम ले चुका है तो A आपका क्या होने वाला है है इतना confirm उसके बाद आपका क्या लिखा है G और H के बीश में तो यह कोलकता तो होगा नहीं सब्सICK उसके पाइले कोलकता होने वाला नहीं है modified 2016 आप इसके होगा तो यहां हो जायजा क dewने इसके क्या लिखा ने में यहां क्या हो जाएगा जैपूर और यहां क्या हो जाया करें लक्णाव क्या है लखन नफें बचर आपका लखनर पर चानम ले रही हूं डूसरा क्या रीपरेंजर बीट्बीन ओशन मेती हो फो य। और आपको जो बी ऐड़ेंडा का डिफरेंच आपका देख लिए होने वाले ना था एंसर कि या अरहर अा what was the age of one born in Kolkata Kolkata में जनम लेने वाला का age क्या है आपका तो 19 साल आज आपका है in which of the following place was D born D आपका कौन से प्लेस पे बॉर्ण किया है जनम लिया है तो चिर्नाई में फिर आपका पांचमा क्या दिया गया है यहाँ पे पांचमा आपका दिया गया है कि how many person we are born between A and the one born in Delhi मतलब आपका A और Delhi वाले के बीच में कितने लोगों का जनम हो रहा है तो A और Delhi वाले के बीच में देख लोग कितने लोगों का जनम हो रहा है एक भी नहीं मतलब यहाँ पे क्या हो जागा ठीक है तो ऐसे करके सारा questions हम लोग क्या करेंगे बना लेंगे अब देखो ध्यान देने वाला बात यहाँ पे यह है कि जैस रफतार से मैं questions यहाँ पे solve करता हूँ आप लोगों के लिए तो मैं आपको समझा रहा हूँ मैं आप लोगों के लिए hard work कर रहा हूँ लेकिन आपको क्या करना है smart work करना है अपना speed बढ़ाने के लिए क्योंकि अगर इस ratio से अगर आप exam में questions बनाते हो तो questions आप से क्या होगा काफी late लएगा attempt कम होगा तो आप लोग अपना speed बढ़ाओ ऐसे जितना भी आपका question इतना भी types का आपका questions है सब पे क्या करो types ढूंडो 50 questions, 20 questions कम से कम practice करो और उस questions पे जब practice हो जाएगा तो आपका काफी कम time लेगा बनाने में है ना तो ये सारा चीज आप करते जो हमारे channel से जूड़े रहो share करो link को like करो, subscribe करो, comment करो है ना और मजे करो, अच्छे से रहो ठीक है, thank you